Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
आज हम देखेंगे partners capital account. किसी साझेदारी फर्म में, किसी partnership फर्म में जो हमारे partners होते हैं, अपने समझौते के अनुसार कैपिटल इंट्रोड्यूस करना, सैलरी लेना या बोनस लेना या इंटरेस्ट ऑन कैपिटल वगैरह वगैरह, तो जब ये सारे आइटम्स उनको दिए जाएंगे या उनके नाम पर है according to the partnership deed, अगर partnership डीड में ये बातें लिखी गई हैं कि किसी पार्टनर को सैलरी मिलना है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिलना है, इंटरेस्ट और ड्राइंग लगाया जाएगा, या कोई बोनस उनको मिलना है, या कोई कमीशन मिलना है, कोई भी आइटम जो पार्टनर को मिलना है बहैसियत पार्टनर, तो ये एग्रीमेंट में लिखा होना ज़रूरी है। अगर एग्रीमेंट में इस तरह की व्यवस्था नहीं है, इस तरह का मैनेजमेंट नहीं है, तो ये मान्य नहीं होगा, ये लागू नहीं होगा। तो चलिए हम मान लेते हैं कि हमारे partnership डीड में सारी बातें लिखी गई हैं। तो जब इस तरह की बातें लिखी गई हैं तो हम लोग partners का, जितने partners हमारे हैं उन सबका capital account बनाते हैं। हमें देखना है कि जब capital account हम ओपन करते हैं, लेजर जैसा है, लेजर है partners के लेजर, तो इनके लेजर जो है, या ऐसा कह लें कि partners capital account जो है वो पहली बात कि वो पर्सनल अकाउंट है। इस अकाउंट का जो नेचर है वो पर्सनल अकाउंट है। अब जितने हमारे पार्टनर होंगे फर्म में, जितने पार्टनर, जैसे कि हम जानते हैं कि कम से कम दो पार्टनर और मैक्सिमम पचास पार्टनर हो सकते हैं, तो प्रैक्टिकली पचास पार्टनर हो जरूरी नहीं है, लेकिन कम से कम दो पार्टनर हो। तो हमने एजम्पशन कर लिया, हमने मान लिया है कि चलिए दो पार्टनर हैं हमारे बिजनेस, हमारे partnership फर्म में दो पार्टनर हैं, मान लिया ए और बी दो पार्टनर हैं। हम आएंगे इस पर बाद में, फिलहाल हम बात करते हैं <clears throat> कि इतने पॉइंट है जो उनके capital account में इंट्रोड्यूस किए जाएंगे। कब? अगर हमारे एग्रीमेंट है, partners के बीच में इस तरह का एग्रीमेंट है, तब की बात है। तो देखते हैं जो पहला पॉइंट है, इसे ये बतलाता है कि partners का जो capital account है वो पर्सनल अकाउंट है, इसका ये नेचर है। जो दूसरा पॉइंट है, दो नंबर पॉइंट जो हमने नोट कर रखा है, ये है ओपनिंग बैलेंस। अगर ये फर्म हमारी चल रही है, साल दर साल हम लोग क्लोजिंग करते हैं, फिर इसका ओपनिंग बैलेंस आता है, तो जब ओपनिंग बैलेंस आएगा, partners के कैपिटल का ओपनिंग बैलेंस आएगा, तो ये कुछ भी हो सकता है, डीआर बैलेंस भी हो सकता है, सीआर बैलेंस भी हो सकता है। इसको ऐसे समझो कि जब पहले से कैपिटल आ रहा है, रनिंग कैपिटल है, तो उसका डीआर बैलेंस या उसका सीआर बैलेंस, इन दोनों में से कोई एक पॉसिबल हो सकता है। लेकिन प्रैक्टिकली ज़्यादातर कैपिटल का सीआर बैलेंस ही होता है। मान लेते हैं कभी कभार डीआर बैलेंस है, तो उसको हम लोग क्या करें, जब न्यू पीरियड हम ओपन करेंगे, जब नया वर्ष स्टार्ट होगा, तो ये जो ओपनिंग बैलेंस है उनके capital account में सबसे पहले लिखा जाएगा। अगर ये ओपनिंग कैपिटल या opening balance of capital CR balance है, नॉर्मली सीआर बैलेंस ही होता है, तब उनके capital account के सबसे पहले सीआर साइड में बाई बैलेंस के नाम से लिखा जाएगा। partners के जो कैपिटल हैं, यदि ओपनिंग सीआर बैलेंस है तो उनके capital account में सीआर साइड में सबसे पहले लिखा जाएगा किस नाम से, बैलेंस बीडी के नाम से लिखा जाएगा। अब जो जो पार्टनर है, हमने मान के शुरू किया है कि इसमें दो पार्टनर है, तीन भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं, तो इन partners के capital account हम अलग-अलग भी बना सकते हैं, जैसे A's capital, B's capital, C's capital, D's capital. लेकिन हमने दो ही माना है, तो जिस पार्टनर का जो बैलेंस होगा, फिलहाल मान लो चलो ओपनिंग बैलेंस इनका सीआर बैलेंस है दोनों का, तो दोनों का हमने ले लिया है बैलेंस बीडी के नाम से सीआर साइड में, और जो भी अमाउंट है दोनों में डाल दिया। ये अमाउंट डिफरेंट हो सकते हैं, हो सकता है कि ओपनिंग ए का नहीं हो, बी का हो तो बी का लिखें। ऐसा भी हो सकता है कि ए का है पर बी का नहीं है तो उसका छोड़ देंगे। ऐसा भी हो सकता है कि इन दोनों में किसी का नहीं है सीआर बैलेंस, हो सकता है कि इन दोनों का जो ओपनिंग बैलेंस है वो डीआर है। अगर ओपनिंग कैपिटल या कैपिटल का ओपनिंग बैलेंस डीआर बैलेंस है तो उनके capital account के हम लोग डीआर साइड में लैंग्वेज वही आएगा, बैलेंस बीडी के नाम से लिखेंगे। बैलेंस बीडी यानी डेबिट साइड में टू बैलेंस बीडी, और यदि कहीं सीआर बैलेंस है तो बाई बैलेंस बीडी। ये किस्सा है किसके, दो नंबर पॉइंट यानी opening balance of capital of partners. अगर ऐसा है तो, अगर ओपनिंग नहीं है तो कोई बात नहीं है। अगर ओपनिंग नहीं है तो जो पहली लाइन है बैलेंस बीडी इस साइड में हो या फिर इस साइड में हो, इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, वो समाप्त कर देंगे। आते हैं फिर इसमें <clears throat> ये तीसरा नंबर जो है new capital introduced by the partners.
हो सकता है कि ड्यूरिंग द ईयर किसी पार्टनर ने न्यू कैपिटल लगाया हो, कभी और कैपिटल कम पड़ जाती है तो दोनों पार्टनर, तीनों पार्टनर, सभी पार्टनर कैप, कैपिटल के नाम पर कैश लगा सकते हैं या उसमें से कोई एक लगा सकता है। तो जो पार्टनर कैपिटल लगाएगा बीच में ड्यूरिंग द ईयर, तो उन, उस पार्टनर के capital account के सीआर साइड में लिखा जाएगा बाई कैश या बैंक, जिस रूप में लगाएगा कैपिटल। तो जब न्यू कैपिटल इंट्रोड्यूस किया जाएगा किसी भी पार्टनर के द्वारा, तो उस कैपिटल के सीआर साइड में कैश या बैंक के नाम से लिखा जाएगा और जो पार्टनर लगाएगा उसके सामने अमाउंट लिखा जाएगा। तो इस प्रकार आप ये भी समझ चुके हैं और ये भी समझ चुके हैं। आगे बढ़ते हैं और ये जो चौथा नंबर आप पॉइंट की बात कर रहे हैं, चौथा नंबर पॉइंट क्या रहा है कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। हमारे partners के बीच में समझौता हो सकता है, एक एग्रीमेंट हो सकता है। According to agreement between partners there may be a chance to charge interest on capital. तो जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल बनेगा, जो रेट दिया होगा, इंटरेस्ट का नॉर्मली रेट दिया होता है, उस रेट से हम लोग कैपिटल पर इंटरेस्ट निकाल सकते हैं और जो भी इंटरेस्ट का अमाउंट आएगा उस इंटरेस्ट ऑन कैपिटल को partners capital account के सीआर साइड में लिखा जाएगा, किस नाम से, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। और जो अमाउंट आएगा उनके नाम के नीचे सामने लिख दिया जाएगा, जो भी अमाउंट आएगा कैलकुलेट करने की बात है। तो हम देख रहे हैं इस प्रकार कि partners capital account के सीआर साइड में कौन-कौन से आइटम्स आ सकते हैं। अब ये जरूरी नहीं कि सारे आइटम एक बार ही आ जाएं, एक पॉसिबिलिटी है किस तरह के आइटम आ सकते हैं। तो किस आइटम को डेबिट में लिखेंगे, किस आइटम को क्रेडिट में लिखेंगे। ये चौथा हमने खत्म कर दिया। <clears throat> देखते हैं पांचवा आइटम। हो सकता है कि एग्रीमेंट के अनुसार, एग्रीमेंट के अनुसार partners को सैलरी देना है, सभी पार्टनर को दिया जाए या किसी एक पार्टनर को दिया जाए, एग्रीमेंट के अनुसार कुछ भी हो सकता है। चलो मान लेते हैं कि यहाँ पर दोनों पार्टनर हैं, दोनों को सैलरी अलाउ है एज पर एग्रीमेंट। तो अगर सैलरी अलाउ है, सैलरी टू पार्टनर, इसको क्या करेंगे, जो भी अमाउंट आएगा इस सैलरी टू पार्टनर को उनके capital account के सीआर साइड में लिखेंगे और जो अमाउंट होगा उनके नाम के नीचे लिखेंगे। ये भी बहुत सिंपल बात हो गई। अजीब सी बात है कि partners जो होते हैं वो ऑनर होते हैं बिजनेस का, लेकिन ये ऑनर होते हुए भी अपने ही बिजनेस से सैलरी ले रहे हैं। अब जो भी, जब इस तरह की व्यवस्था है कि पार्टनर सैलरी ले सकते हैं बशर्ते उनके बीच एग्रीमेंट ऐसा हो, तो मान लिया हमने कि एग्रीमेंट है और ऐसा कर रहे हैं।
आगे बढ़ते हैं, ये पांचवा नंबर भी हो गया। <clears throat> छठे में देखते हैं कमीशन टू पार्टनर। ये भी कमाल की बात है, सुनने में अजीब सा लग रहा है कि खुद ही ऑनर हैं, बिजनेस के मालिक हैं और यही कमीशन ले रहे हैं। किससे ले रहे हैं? ये फर्म से ले रहे हैं। लेकिन ये कमीशन लेने के लिए जरूरी है कि इनके बीच में एग्रीमेंट होना बहुत जरूरी है। There must be agreement between partners for this purpose. Commission के लिए इनको होना, एग्रीमेंट का होना जरूरी है। तो जैसी ये बात है एज पर एग्रीमेंट, तो ये partners को कमीशन मिलेगा। तो ये कमीशन कहाँ लिखा जाएगा? उनके capital account के सीआर साइड में लिखा जाएगा, कमीशन टू पार्टनर। अब ये जिस पार्टनर को मिलेगा उसके नाम के नीचे अमाउंट को लिख देंगे। हो सकता है सबको मिले या उनमें से किसी एक को मिले, दो को मिले। तो जिसको ये कमीशन मिलेगा उनके capital account के सीआर साइड में उनके नाम के अमाउंट आ जाएगा। तो एक पॉइंट ये भी आ गया। एक और आइटम देखते हैं, बोनस। कमीशन तो हो गया, बोनस देख रहे हैं, बोनस टू पार्टनर। अक्सर हमने सुना है कि as per payment of bonus act कर्मचारियों को बोनस मिलता है, लेकिन यहाँ पार्टनर कर्मचारी नहीं है, बावजूद इसके वो बोनस के लिए तैयार हैं। तो शर्त क्या है कि there must be an agreement between partners for the bonus purpose. अगर एग्रीमेंट ऐसा नहीं है तो फिर ये बोनस नहीं ले सकते हैं, क्योंकि Partnership एक्ट में ये व्यवस्था नहीं है कि अगर एग्रीमेंट नहीं है देन आप बोनस नहीं ले सकते। लेकिन हम लोग क्या मान के चल रहे हैं कि एक एग्रीमेंट है partners के बीच में बोनस के लिए। तो जब बोनस है partners के अलाउ है, तो इस बोनस को उस पार्टनर अकाउंट के सीआर साइड में लिखा जाएगा। तो लिख दिया बोनस टू पार्टनर। अब जिसको वो बोनस मिलेगा, जरूरी नहीं है कि सबको मिले, क्योंकि डिपेंड करता है एग्रीमेंट में क्या लिखा हुआ है। अगर सबको मिलता है तो उसके नाम के नीचे हम लोग नोट कर देंगे, जिसको मिलेगा उसके नाम से, सबको मिलेगा सबके नाम के नीचे। <clears throat> लेकिन जरूरी क्या है कि ये bonus to partner capital account के सीआर साइड में लिखा जाएगा। अब आते हैं आठवें पॉइंट पर, रेम्यूनरेशन टू पार्टनर। ये पारिश्रमिक है, इसमें से किसी भी नाम से उनको मिल सकता है, सैलरी के नाम से मिले, बोनस के नाम से मिले, रेम्यूनरेशन टू पार्टनर के नाम से, जिस नाम से मिले। क्योंकि नाम में कभी ऐसा हो सकता है एग्रीमेंट में क्या लिखा हुआ है, तो चलो मान लेते हैं कि रेम्यूनरेशन पारिश्रमिक उनको मिलने की बात है, एग्रीमेंट पे पारिश्रमिक देने की बात है, तो ये साझेदार को अगर ये मिलता है तो ये भी उनके capital account के सीआर साइड में लिखा जाएगा। लिखा है रेम्यूनरेशन टू पार्टनर, ये लिखा हुआ है। चलिए <clears throat> आगे बढ़ते हैं। अब हो सकता है कि पहले से कोई प्रॉफिट हो, उस प्रॉफिट को एप्रोप्रिएशन अकाउंट में ट्रांसफर करने के बाद जो उसका बैलेंस बचेगा, जैसा कि हम जानते हैं कि हम लोग ट्रेडिंग अकाउंट बनाते हैं, ट्रेडिंग अकाउंट में जो बैलेंस आता है वह तो ग्रॉस प्रॉफिट होता है या फिर ग्रॉस लॉस होता है। तो ग्रॉस प्रॉफिट अगर है उसको ट्रांसफर करते हैं हम लोग पीएल अकाउंट में, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में सारे एक्सपेंसेस चार्ज करने के बाद नेट प्रॉफिट आता है, और उस नेट प्रॉफिट निकालने के बाद जो अगला स्टेप है उसको हम लोग कहते हैं profit and loss appropriation account. जो प्रॉफिट आया है उसका एप्रोप्रिएशन करना है, यानी साझेदारों में डिफरेंट डिफरेंट नाम से ट्रांसफर करना है। तो ये सारे आइटम हमने साझेदारों को ट्रांसफर कर दिया है, और ये सारे आइटम का एडजस्टमेंट करने या ट्रांसफर करने के बाद यदि profit and loss is something बचा हुआ अगर है ऐसा बिजनेस में, तो उसको ये लोग बांटते हैं। ये लॉस भी हो सकता है या प्रॉफिट भी कभी कर हो सकता है। तो अगर प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन है तो उसके बंटवारा भी ये लोग करेंगे, उसको बांटेंगे। कैसे बांटेंगे? हमारे एग्रीमेंट में इनका रेशियो लिखा होगा कि किस रेशियो में प्रॉफिट और लॉस ये लोग डिवाइड करते हैं। अगर एग्रीमेंट में कुछ ऐसा नहीं लिखा है कि किस रेशियो में बांटेंगे, देन कानून के हिसाब से ये लोग इक्वल बांट सकते हैं। तो जैसा भी केस रहेगा, अगर इक्वल है तो इक्वल बांट देंगे इस चीज़ को, क्योंकि प्रॉफिट का बैलेंस बचा हुआ है, या जैसे एग्रीमेंट में लिखा है अकॉर्डिंगली हम लोग शेयर कर देंगे। जो भी हिस्सा आएगा, जो भी शेयर मिलेगा, लेकिन ये भी आइटम साझेदारों के कैपिटल में ट्रांसफर होगा उनके क्रेडिट साइड में। तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, इसमें जो हिस्सा मिला है उनको अकॉर्डिंग टू देयर रेशियो, इसको भी हम लोग नोट कर देंगे। लेकिन ये भी आइटम कहाँ आ गया? partners capital account के सीआर साइड में दर्ज हो गया। आगे बढ़ते हैं, दसवां नंबर ड्राइंग्स। ड्राइंग हम सब जानते हैं कि जब पर्सनल पर्पस है, डोमेस्टिक पर्पस है, जो कुछ पार्टनर जो है वो ड्रॉ करते हैं बिजनेस से, तो उसे हम लोग ड्राइंग कहते हैं। अगर ये लोग ड्राइंग करते हैं तो इस आइटम को उनके capital account में लिखा जाएगा, लेकिन वो डेबिट साइड में लिखा जाएगा। जब जब पार्टनर्स लेके आते थे, कुछ बिजनेस में इंट्रोड्यूस करते थे, तो सीआर साइड में पार्टनर्स को कुछ भी मिलता था, पार्टनर्स को उनके लिए फायदे के लिए मिलता था, वो भी सीआर साइड में लिखते थे। यहाँ उलट गए कहानी, ये ड्राइंग कर निकाल रहे हैं बिजनेस से, जब बिजनेस में लगा रहे हैं समथिंग तो कैपिटल, और जब निकालेंगे तो ड्राइंग्स, तो रिवर्स एंट्री होगी।
तो ये ड्राइंग जब निकाल रहे हैं तो ये ड्राइंग लिखेंगे उनके capital account के डेबिट साइड में लिखेंगे टू ड्राइंग्स अकाउंट। अब जो पार्टनर निकालेगा उसी के कॉलम में लिखा जाएगा, जो नहीं निकाला उसको नहीं, ऐसा नहीं करना है। तो हो सकता है कि जितने पार्टनर है सबने निकाला, ये ड्राइंग का अमाउंट इक्वल भी हो सकता है, अलग-अलग भी हो सकता है, नहीं भी हो सकता है। तो जैसे केस होगा वैसे करेंगे, लेकिन ड्राइंग जब भी लिखेंगे तो partners capital account के हम लोग ड्राइंग को डेबिट साइड में ही लिखेंगे। ये भी हो गया हमारा, ये पहले समझा चुके हैं। तो ये ड्राइंग खत्म है। देखते हैं ग्यारह नंबर पॉइंट क्या है। जब पार्टनर को कैपिटल पे इंटरेस्ट बन सकता है, जिसे हम लोग सीआर साइड में नोट करते हैं, सिमिलरली जो पार्टनर ने ड्राइंग किया है उस पर भी इंटरेस्ट बन सकता है as per agreement between partners. तो जब एग्रीमेंट के अनुसार इस ड्राइंग पर इंटरेस्ट बनेगा तो जो भी इंटरेस्ट आए उसको partners capital account के डेबिट साइड में लिखा जाएगा। तो यहाँ पर लिखा है पॉइंट इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स, अगर है ऐसा तो लिखेंगे, नहीं है तो छोड़ देंगे। तो चलिए अगर लिखेंगे तो कहाँ लिखेंगे इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग को? Partners capital account के डेबिट साइड में लिखा जाएगा। ये सभी पार्टनर का हो सकता है, फिगर अलग-अलग हो सकता है, नहीं भी हो सकता है, जिसका होगा उसके नाम के नीचे लिखा जाएगा। तो ये भी हमने खत्म कर दिया। अब आते हैं प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन में। ये पहले भी वर्ड एक बार आ चुका है। Profit and loss appropriation account का यदि वो प्रॉफिट का बैलेंस बचा है, तो जब प्रॉफिट का बैलेंस बचा है तो साझेदारों में बांट करके उनके क्रेडिट साइड में नोट कर दिया। अगर मान लेते हैं कहीं ये लॉस बचा है, profit and loss appropriation account का ये डेबिट बैलेंस आ गया, यानी कि लॉस के रूप में है, तब भी पार्टनर ही बांटेंगे। तो अगर लॉस के फॉर्म में है ये, तो partners को बांट दिया जाएगा उनके रेशियो में और इसको उनके capital account के डीआर साइड में ही लिखा जाएगा। तो आगे इसमें ध्यान रखना है कि एट द सेम टाइम ये प्रॉफिट और ये लॉस एक ही बार में नहीं आ सकता, ध्यान रखना। यहाँ बताने के पर्पस ऐसा किया गया है, लेकिन जब हम लोग वर्क करेंगे तो at the same time profit and loss account का जो प्रॉफिट है और प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन का जो लॉस है नहीं आ सकता, कोई एक आएगा। तो जैसा केस होगा उसे करेंगे हम लोग। यदि ये पीएल एप्रोप्रिएशन का प्रॉफिट है तो पार्टनर्स कैपिटल के सीआर साइड में, और यदि ये पीएल एप्रोप्रिएशन का लॉस है तो partners capital account के डीआर साइड में लिखा जाएगा बंटवारा करने के बाद। तो इस प्रकार ये दोनों साइड दिखाई पड़ा, लेकिन एक ही समय में दोनों साइड नहीं आएगा। अब इतनी बात करने के बाद सारे आइटम्स को हमने कहाँ ट्रांसफर कर दिया, partners capital account में। मान कर चल रहे हैं कि दो ही पार्टनर हैं, ए और बी है, ये दोनों साइड है लेजर के फॉर्म में।
अंत में हम देखते हैं कि जैसे अन्य लेजर, पहले हम लोग सीखे थे लेजर में पोस्टिंग करना, टोटलिंग करना और बैलेंसिंग करना, अब वही कहानी है। इस प्रकार ये partners के जो कैपिटल का लेजर है, अब टोटलिंग करने की बात आएगी। तो जैसा कि हम जानते हैं कि जो साइड अधिक होता है पहले उसको हम लोग टोटल करते हैं और वो टोटल सामने उतार देते हैं। उतारने के बाद जो एक्सेस है उसमें से बैलेंस निकालते हैं। तो जो ज़्यादा है टोटल किया उसको सामने उतारा और ये अदर साइड वाला माइनस कर दिया। तो माइनस करने के बाद क्या निकल जाएगा, बैलेंस निकल जाएगा। तो अगर इनका सीआर साइड ज़्यादा है तो जो बैलेंस आएगा उसको हम लोग डीआर साइड में लिखेंगे by balance, sorry to balance CD के नाम से। आ कहीं ये रिवर्स हो जाए, कहीं ये डीआर साइड का टोटल ज़्यादा आ जाए, तब इस डीआर साइड के टोटल में से सीआर साइड टोटल माइनस कर देंगे और बैलेंस इधर आ जाएगा बैलेंस सीडी, क्या बैलेंस सीडी। तो दोनों में से कोई एक केस होगा, दोनों एक ही समय में नहीं होगा। हाँ, एक बात हो सकती है कि चूंकि पार्टनर अलग-अलग हैं तो पार्टनर के ये आइटम्स अलग-अलग हो सकते हैं, फिगर भी अलग-अलग हो सकते हैं। तो हो सकता है कि किसी पार्टनर का सीआर साइड ज़्यादा हो और डीआर साइड कम हो, तो उसका सीआर बैलेंस आएगा और वैसी हालत में हम लोग इस साइड लिखेंगे डेबिट साइड में बैलेंस सीडी। अब किसी पार्टनर का डीआर साइड ज़्यादा है तो उसका डीआर बैलेंस आएगा, तो उसका हम लोग लिखेंगे बाई बैलेंस सीडी। तो अलग-अलग partners के ये बैलेंस अलग-अलग हो सकते हैं, किसी का डीआर बैलेंस हो सकता है, किसी का सीआर बैलेंस हो सकता है। तो जिसका सीआर बैलेंस आएगा उसके लिए हम लोग डेबिट साइड में बैलेंस सीडी लिखेंगे और अमाउंट उसके नाम के नीचे, और जिसका डीआर बैलेंस आएगा उसके लिए हम लोग बैलेंस सीडी की सर क्रेडिट साइड में लिखेंगे और बैलेंस का फिगर जो आएगा उसके नाम के नीचे। इस प्रकार दोनों साइड के टोटलिंग और बैलेंसिंग कंप्लीट हो जाएगा। और जो बैलेंस सीडी निकला है, हो सकता है कि डेबिट साइड में बैलेंस सीडी हो, हो सकता है क्रेडिट साइड में बैलेंस सीडी हो। बैलेंस सीडी का मतलब उसके डिफरेंस अमाउंट को इंडिकेट कर रहा है। तो जिसका बाई बैलेंस सीडी होगा वो टोटलिंग के नीचे उसको रिवर्स साइड में लिखेंगे टू बैलेंस बीडी हो जाएगा। और जिसका टू बैलेंस सीडी आया होगा उसको इस टोटलिंग के नीचे अपोजिट साइड में नीचे लिखेंगे बाई बैलेंस बीडी। तो जिस पार्टनर का होगा उस पार्टनर के नाम के नीचे लिखेंगे और इस प्रकार हम कह सकते हैं कि partners capital account पूरा हो जाएगा। इसके अलावा थोड़ी सी बात एक और बता दें, इस प्रकार हमारे ये बन गया partners capital account. अब हम लोग देख करके बता सकते हैं किस पार्टनर का कैपिटल का बैलेंस क्या है, हम आराम से बता सकते हैं।
थोड़ा सा एक और बात करें कि जब हम लोग पार्टनर के कैपिटल की बात करेंगे तो partners capital account है खासतौर पर दो प्रकार का हो सकता है। यहाँ नीचे लिखा हुआ, ये जो लिखा है capital account, ये capital account एक तो हो सकता है फ्लक्चुएटिंग कैपिटल, मूविंग कैपिटल, और दूसरा हो सकता है फिक्स कैपिटल। अब मूविंग कैपिटल या फ्लक्चुएटिंग कैपिटल क्या है? जो मूल रूप से जो ओरिजिनल कैपिटल का अमाउंट है, उस ओरिजिनल कैपिटल के अमाउंट में जितना हम एडजस्ट एडजस्टमेंट करते हैं, यानी प्लस माइनस करते हैं, इसमें देखिए ये ओरिजिनल कैपिटल है, यहाँ पर इतने आइटम्स को हम प्लस कर रहे हैं और ये जो उल्टे साइड में लिखे हैं इसको माइनस कर रहे हैं, यही है प्लस माइनस की बात। यानी जब कैपिटल में सारे एडजस्टमेंट जो रिक्वायर्ड एडजस्टमेंट है करने के बाद जो बैलेंस आता है, हम ऐसा बनाते हैं, तो जब capital account में सारे एडजस्टमेंट किए जाए उस कैपिटल को हम लोग कहते हैं फ्लक्चुएटिंग कैपिटल, यानी घटेगा बढ़ेगा घटेगा बढ़ेगा। ये कब घटेगा बढ़ेगा? जब उस कैपिटल में सारे प्लस माइनस करते रहेंगे, उसमें प्रॉफिट जोड़ दिया, लॉस घटा दिया, इंटरेस्ट जोड़ दिया, इस तरह की बात करते रहेंगे तो वो घटता बढ़ता रहेगा। तो ऐसे कैपिटल को हम लोग नाम दे सकते हैं फ्लक्चुएटिंग कैपिटल। और जब कैपिटल फिक्स्ड है, फिक्स का मतलब ना घटना है ना बढ़ना है, यानी कैपिटल तभी बढ़ सकता है जब कैपिटल के बाद फिर और कैपिटल लगाओ, कैपिटल के बाद फिर और न्यू कैपिटल इंट्रोड्यूस करें बिजनेस में। तो जब न्यू कैपिटल इंट्रोड्यूस करेंगे तो पहले वाला कैपिटल और बढ़ जाएगा। एक ही केस है कि कैपिटल बढ़ाना है तो कैपिटल लगाना पड़ेगा, बाकी जितने आइटम ये दिखाई पड़ रहा है ये कोई भी आइटम उसमें इंट्रोड्यूस नहीं किया जाएगा। तब ये कहाँ जाएगा सारे आइटम? तो जितने एडजस्टमेंट के आइटम्स हैं उनको अलग रखना पड़ेगा। और ऐसे हालत में कैपिटल फिक्स ही माना जाता है, फिक्स बढ़ना घटना नहीं है, क्योंकि सिर्फ कैपिटल ही रहेगा उसमें और कुछ नहीं रहेगा। तो जब capital account में किसी दूसरे एडजस्टमेंट की एंट्री नहीं की जाती है तो उस कैपिटल को हम लोग कहते हैं फिक्स कैपिटल। तब क्या होगा? तो ये जो फिक्स कैपिटल है फिर हम दो हिस्सों में बांट देते हैं। एक तो रहता है capital account, जो capital account बनेगा ये फिक्स है, ना कम होगा ना ज्यादा होगा। और दूसरा जो फॉर्म आएगा उसका करंट अकाउंट, यानी फिक्स कैपिटल के पोजीशन में हमें दो अकाउंट चाहिए। एक तो सिंपल capital account बनेगा जो जस का तस रहेगा, और दूसरा करंट अकाउंट बनेगा। और इसी करंट अकाउंट में जितने एडजस्टमेंट के आइटम्स हैं, सीआर साइड में हो या फिर डीआर साइड में हो, ये सारे एडजस्टमेंट के आइटम ट्रांसफर कर दिए जाएंगे इस करंट अकाउंट में। तो partners के करंट अकाउंट बनते हैं, उसके भी बैलेंस निकल सकते हैं, उसके भी ओपनिंग होते हैं, उसके भी क्लोजिंग होते हैं। सिर्फ क्या नहीं होता उसमें, उसमें कैपिटल नहीं होता।
क्योंकि कैपिटल अलग कर दिया गया और वो कैपिटल जब अलग किया गया तो ना बढ़ता है ना घटता है, इसलिए जब बढ़ता घटता नहीं है तो उसको फिक्स कैपिटल कहा जाता है। तो सामान्य रूप से कह सकते हैं कैपिटल को अगर फॉर्म किया जाए, टाइप्स हम लोग बता सकते हैं दो कैपिटल, एक तो है फ्लक्चुएटिंग और दूसरा फिक्स्ड। फ्लक्चुएटिंग का ये एग्जाम्पल है, पहले कुछ और था, अब प्लस माइनस करते करते लास्ट में कुछ और आ गया, घटते बढ़ते रहता है। और जब हम एक अलग से बनाएंगे करंट अकाउंट, तो जितने एडजस्टमेंट के आइटम्स हैं सबको ट्रांसफर कर देंगे करंट अकाउंट में, तो बच के जाएगा सिर्फ कैपिटल में उनका कैपिटल ही रह जाएगा जो जस का तस पड़ा रहेगा। तो उम्मीद है कि ये वीडियो समझ में आया होगा, ये बात समझ में आ जाएगी आपको, और मुझे लगता है कि आप आराम से इसको देख सकते हैं, बना सकते हैं। तो मैं तो मैं इतना ही कहूँगा कि इस वीडियो को आप लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप कमेंट करते हैं तो हमें पता चलेगा कि और कितना सुधार किया सकता है और क्या इस क्वालिटी इसमें डेवलप किया सकता है। Thank you.